इस वक्त भारत क्या पूरी दुनिया में एक चर्चा है, वो चर्चा ये है कि
शादी में rihanna को बुलाया गया है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट बात है।
आपको पता है कि एक शादी बड़ी वायरल हुई, ऑब्वियसली हम में से तो कोई इनवाइटेड नहीं था।
लास्ट जब पहले फार्मर प्रोटेस्ट हुए थे तो rihanna जैसियों को बहुत दिल में दर्द उठा था इंडिया के फार्मर्स के लिए।
rihanna जो कि एक सुपरस्टार हैं वो भारत में आई हुई हैं।
Rihanna singer celebrity,
card ही कहीं से मिल जाता, कुछ भला हो जाता।
पांच लाख का कार्ड।
और वो भारत में कहाँ आई हैं? बहुत बड़े बिलियनियर मुकेश अंबानी के बेटे की जो प्री वेडिंग फेस्टिविटीज़ है उनके ऊपर।
Rihanna, how, how was the concert, Rihanna? Come back to India, baby. Did you did you like it here?
Ambani ने है ना rihanna को rihanna की औकात दिखाई है।
इतना ही नहीं, सिंगर ने अंबानी परिवार के साथ स्टेज पर डांस भी किया।
Rihanna is going to perform. अभी मैं एक फेसबुक पे खबर देख रहा था, खाली rihanna ने एक सौ सत्तर करोड़ चार्ज किया है इस वेडिंग के लिए, एक सौ सत्तर करोड़।
चौहत्तर करोड़ रुपीस दिए गए हैं, इंडियन रुपीस की मैं बात कर रही हूँ, पाकिस्तानी रुपीस नहीं। चौहत्तर करोड़ रुपए कहा जा रहा है कि rihanna ने वहां पर परफॉर्म करने के लिए।
कि तुम लोगों को जब ज, ज, पैसे देंगे ना तो तुम लोग नाचोगे शादियों में आके।
ये पहली बार था जब rihanna ने भारत में परफॉर्म किया। सिंगर के चेहरे पर भी खुशी देखने लायक थी।
मुकेश अंबानी के जो छोटे बेटे हैं उनकी शादी के बारे में भी थोड़ा बताएं हमें। हमने एक वीडियो भी देखी थी जिसमें जिसमें वो जी जी
जी तो बस उनकी शादी हो रही है राधिका मर्चेंट के साथ, जो कि ग्लोबल न्यूज बनी हुई है। कुछ पाकिस्तानियों को मिर्ची भी लगी हुई है कि बिल गेट्स क्यों पहुंचा हुआ है, मार्क जकरबर्ग क्यों पहुंचा हुआ है, कतर का अमीर क्यों पहुंच रहा है। अब मैं थोड़ा ये मैं, इस शादी को सिर्फ कवर करने की मेरे पास सिर्फ दो पॉइंट्स हैं, इसलिए मैं शादी को कवर कर रहा हूँ। पहली चीज, वो इसीलिए पहुंचे हुए हैं क्योंकि वो रिलायंस कंपनी में पार्टनर है।
अच्छा।
जियो में फेसबुक के दो ढाई परसेंट है, माइक्रोसॉफ्ट का एक डेढ़ परसेंट हिस्सेदारी है। They are partners. इसी तरह अबू धाबी मुबादला जो है वो भी जियो में उसका स्टेक है। सऊदी जो उनकी रिलायंस की रिफाइनरी है उसके अंदर बीस परसेंट आरामको का स्टेक है, सऊदी अरब की आरामको, जो कि डायरेक्ट उनके खानदान के एम बी एस के। तो वो तो वो गेस्ट कम है, वो बिजनेस पार्टनर्स हैं। तो बिजनेस पार्टनर तो आएगा ना दूसरे पार्टनर के बेटे की शादी पे।
बिल्कुल।
ये पहली चीज कि ये सारे के सारे पार्टनर, हाँ कुछ इसमें बड़े लोग हैं जो कि पार्टनर शायद ना हो, लेकिन इसमें तकरीबन पार्टनर हैं। ऐसा नहीं है कि कोई भी उठ के कोई आ रहा है और मुंह उठा के। दूसरी चीज, जो है इस शादी में rihanna को बुलाया गया है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट बात है। Rihanna Singer celebrity.
हम्म। जी।
लास्ट जब पहले फार्मर प्रोटेस्ट हुए थे तो rihanna जैसियों को बहुत दिल में दर्द उठा था इंडिया के फार्मर्स के लिए कि इनके साथ इंडियन गवर्नमेंट बहुत बुरा कर रही है।
हम्म। हम्म।
दूसरे फार्मर प्रोटेस्ट पे तो बोली भी नहीं ना, यूरोप में अभी भी यूरोप के सोलह मुल्कों में फार्मर प्रोटेस्ट चल रहे हैं, इधर भी कुछ नहीं बोल रही rihanna, ठीक है।
हम्म।
पर अंबानी ने है ना rihanna को rihanna की औकात दिखाई है
हम्म।
कि तुम लोगों को जब ज, ज, पैसे देंगे ना तो तुम लोग नाचोगे शादियों में आके। पचास करोड़ रुपए दिया, अंबानी की शादी में आई है, परफॉर्मेंस देगी, गाना वाना गाएगी, चली जाएगी अमेरिका।
<laughs> हम्म।
ये है इनकी औकात।
हम्म।
शादियों में नहीं, सिर्फ मुंडन में भी आके नाचेंगे।
पैसे दो, मतलब बेसिकली पैसे दो तो आप लोग कहीं पे भी गाओगे, कहीं पे भी जाओगे, ठीक है।
<laughs> हम्म। हम्म।
और तुम्हें पैसे एक इंडियन दे रहा है, इंडिया से दे रहा है, तुम इंडिया आई हो गाना गाने, ये ये और भी ज्यादा बेइज्जती करने वाली बात।
हम्म। हम्म। हमारे पंजाबी में एक, अ, मुस- अ, एक जुमला बोला जाता है, मैनू नोट वखा मेरा मूड बने। तो उनको नोट दिखाया गया, उनका मूड बन गया फिर।
तारीख की सबसे महंगी तरीन शादी होने जा रही है, not just in India, not just in Pakistan, बल्कि ओवरऑल जितनी भी महंगी शादियां, बड़ी शादियां अब तक हुई हैं, उनमें सबसे ज्यादा, सबसे बड़ी लैविश, एक्स्ट्रावेगेंट और महंगी शादी होने जा रही है मुकेश अंबानी के बेटे अनंत अंबानी की। जी हाँ नाज़रीन, ये एक ऐसी शादी है कि इसका चर्चा हर तरफ हो रहा है। इसके कुछ स्टैटिस्टिक्स आपको बताऊंगा, कुछ बड़ी मजे की इंफॉर्मेशन है जो आज की वीडियो में मैं आपको देने जा रहा हूं। शादी पे कितना खर्चा आ रहा है, शादी पे कौन कौन मेहमान आया है, शादी को किस तरह से पूरे इंडिया में मनाया जा रहा है और हमारे मुल्क में क्या हो रहा है। तो नाज़रीन, हुआ यह है कि इस शादी पे आ, हमेशा की तरह अंबानीज ने अपनी एक रिवायत रखी है। रिवायत उनकी ये है कि उन्होंने बड़ी शादियां करनी है, ग्रैंड शादियां करनी है। दो हज़ार अठारह के अंदर भी उन्होंने अपनी बेटी की शादी की थी, ईशा अंबानी की, और वो बहुत बड़ी शादी थी। उस शादी में हिलरी क्लिंटन तक आए हुए आई हुई थी, आ, बहुत बड़े बड़े नाम, बियॉन्से ने आके परफॉर्म किया था। बियॉन्से बहुत बड़ी सिंगर है हॉलीवुड की, उन्होंने आके परफॉर्म किया था। इस दफा भी बहुत बड़े सिंगर्स आए हैं, मैं आपको बताऊंगा उनका। खबर ये थी कि उस वक्त उस शादी पे सौ मिलियन डॉलर खर्च हुआ है। बाद में कुछ मुतज़ाद इत्तलात भी आई, कुछ ऑन the contrary, कुछ ने कहा कि सौ नहीं है पचास है, किसी ने कहा तीस है, मगर वो रेंज कर रहा था between fifty to hundred million dollars. ये इतनी बड़ी शादी थी। पाकिस्तानी रुपयों में अगर आप उसको देखें तो अरबों रुपए बनते हैं, करोड़ों भी नहीं, अरबों रुपए बनते हैं। इवन इन इंडियन रुपीज में अगर आप इसे कन्वर्ट करते हैं तब भी it amounts to billions of rupees.
आ, पाकिस्तान के अंदर इस तरह की शादी अभी तक नहीं हुई है, क्योंकि पाकिस्तान में अगेन इतना अमीर कोई बंदा है ही नहीं। पाकिस्तान ने अमीर लोग प्रोड्यूस किए हैं लेकिन वो अपनी हद तक है, हमारा दुनिया में उस तरह से नाम नहीं है। मुकेश अंबानी जिनके बेटे की शादी हो, हो रही है, वो दुनिया के दसवें अमीर आदमी है और उनके घर पे इस वक्त मैं अगर आपको बताऊं जो लोग मेहमान हैं वो दुनिया का अमीर तरीन आदमी है। जी हाँ नाज़रीन, बिल गेट्स माइक्रोसॉफ्ट के जो मालिक हैं और फेसबुक के मालिक, मेटा के मालिक मार्क ज़करबर्ग बमा अपनी अहलिया, इस वक्त वो मुकेश अंबानी के घर में ठहरे हुए हैं, उनके मेहमान हैं। ये है, और ये सिर्फ और सिर्फ शादी अटेंड करने नहीं आए, सिंबॉलिकली तो शादी ही अटेंड करने आए हैं, मगर ये बता रही है कि इंडिया कितना आगे जा चुका हुआ है। ये इंडिया की प्रोग्रेस, ये इंडिया के सबसे अमीर आदमी की जो रीच है, ये उसको डिफाइन कर रही है। इन लोगों का इंडिया आना, मुकेश अंबानी की बेटी की शादी में शिरकत करना, तीन दिन तक वहां पर मेहमान रहना, ये बता रहा है कि इंडिया की पहुंच इन लोगों तक है। हमारे मुल्क में क्या हो रहा था, चंद दिन पहले एक लड़की के ड्रेस के ऊपर, जोड़े के ऊपर वो जो एक अरबिक कैलीग्राफी खताती लिखी हुई थी, हमारे कुछ मौलाना हजरात टेबल पे उस औरत का कुर्ता बिछा के, एक पराई औरत का कुर्ता जो है उससे उतरवा के उसको बिछा के उसका जायजा ले रहे थे कि इस पे क्या लिखा हुआ है। आ, वहां पर तीन दिन की फेस्टिविटीज है, पूरे शहर को सजाया गया, पूरे शहर को मतलब पूरे शहर को, ये मैंने मेटाफोरिकली इस्तिलाहन ये बात नहीं की है, पूरे शहर को वाकई ही सजाया गया है। इस शादी पे कहा जा रहा है कि तकरीबन एक सौ पंद्रह मिलियन डॉलर्स जो है वो खर्चा हो रहा है। एक सौ पंद्रह मिलियन डॉलर्स का मतलब मतलब ह्यूज ह्यूज। पाकिस्तान को अगेन मैं दोबारा ये बात करूंगा, किसी को अच्छी लगे बुरी लगे, हमें इतनी एड मिलती है, हमें वाकई इतनी एड मिलती है जो हम I am F से भीख मांग के नाक रगड़ के लेते हैं, उतना वो शादी पे खर्चा कर रहे हैं। समझ रहे हैं आप? इंडिया की यही रिलायंस इंडस्ट्रीज जो है, इसका टोटल जो मार्केट कैप है वो पाकिस्तान के जी डी पी से ज्यादा है, पाकिस्तान की इकोनॉमी से ज्यादा है इंडिया की एक कंपनी का मार्केट कैप। ये इस वक्त हमारी सूरत हाल है।